स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube channel Tapasya teach में। दोस्तों आज मैं बात करूंगा कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में चेकबुक कैसे अप्लाई करते हैं। तो आप जिस फॉर्म को अपने मोबाइल स्क्रीन पे देख रहे हैं ये चेकबुक का फॉर्म है। तो इस फॉर्म को मैं एक एक करके फिलअप करके आपको दिखाऊंगा कि इस फॉर्म को फिलअप करके कैसे चेकबुक को हम लोग अप्लाई कर सकते हैं और चेकबुक आपके घर तक किस प्रकार से आएगा। तो आइए इस फॉर्म को मैं अब फिलअप कर रहा हूं और दिखा रहा हूं कि कैसे फिलअप करते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं भारतीय स्टेट बैंक लिखा हुआ है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। उसके बाद इधर जो लिखा हुआ है the branch manager State Bank of India, तो मेरा जो ब्रांच है वो सुगौली का है, सुगौली लिख लिया। आपका पटना का होगा पटना लिख सकते हैं, झारखंड का होगा झारखंड लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप लोग को अकाउंट नंबर लिखना है, कुछ इस प्रकार से आप अपना अकाउंट नंबर लिख लीजिएगा। उसके जस्ट नीचे मोबाइल नंबर लिखिएगा, उसके नीचे डेट लिखिएगा, करेंट डेट दीजिएगा जिस तारीख को फॉर्म जमा करना होगा। उसके बाद हमें क्या करना है कि जिस ऑप्शन को सिलेक्ट करना है उसको टिक आउट करना है। क्या करना है? टिक आउट करना है, कुछ और नहीं करना है। जहां फिलअप करना होगा वहां फिलअप करेंगे, जहां टिक आउट करना है वहां टिक आउट करेंगे। तो आइए, ये जो ऑप्शन है एक नंबर, ये चेक बुक के लिए है। अगर आपका बीस, सॉरी पच्चीस पचास सौ पेज का चेकबुक लिखते हैं तो उस पर टिक आउट करना है। तो मैं पचास पेज का चेकबुक को सिलेक्ट करता हूं तो उस पर टिक आउट कर दिया हूं, आप लोग देख रहे हैं। उसके बाद इसमें कोई ऑप्शन छेड़छाड़ नहीं करना है, डायरेक्ट हम लोग को नीचे आना है। इसमें जो ऑप्शन है मैसेज से रिलेटेड है, एटीएम से रिलेटेड है। अगर आपको नाम चेंज करना है, एड्रेस चेंज करना है, तो वो सब इस फॉर्म के माध्यम से कर सकते हैं। बहुत कुछ इस फॉर्म में दिया हुआ है, तो उतना टाइम हम लोग वेस्ट करके वेस्ट नहीं करेंगे, डायरेक्ट आते हैं और आपको मैं बता रहा हूँ कि किस प्रकार से आप लोग काम करेंगे। तो सिग्नेचर ऑफ कस्टमर, तो यहाँ पे मेरा आ, मैं अपना सिग्नेचर कर दिया हूँ। उसके जस्ट नीचे मेरा नाम है राम तपस्या कुमार, नाम को मैं बोल्ड लेटर में लिख लिया हूँ। कुछ इस प्रकार से आप भी फॉर्म को फिलअप कर कर सकते हैं। इतना भरने के बाद आप इस फॉर्म के साथ Aadhaar card, PAN card, voter ID, driving licence, किसी दो डॉक्यूमेंट के साथ आप इसे बैंक काउंटर पर जमा कर देंगे। जमा करने के बाद आपको सात से चौदह दिन में आपके डाकिया के द्वारा यानी कि पोस्ट ऑफिस के द्वारा आपको चेकबुक इशू करा दिया जाएगा, यानी कि मिल जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं मेरी दी गई जानकारी आप लोग को अच्छी लग रही है। अगर अच्छी लग रही है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो सबसे पहले आप तक पहुंचे और आप घर बैठे इस प्रकार की जानकारी ले।